नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technologywithvivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं आप लोगों को Google जो आपका अकाउंट होता है उसमें आपने देखा होगा आप काफ़ी सारी चीज़ें जो है Google पे लॉगिन करके चलाते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। मान लीजिए ये जो ग्रो की वेबसाइट है, द हिंदू या पेपर की साइट देख रहे हैं, इस तरीके से कुछ ऐसी third party websites और ऐप हैं जिनको हम हमारे जीमेल से लॉगिन करके चलाते हैं। अब ऐसे में क्योंकि ये तो आ, हमारे रोज़ के काम की चीज़ें हैं तो इनसे हमें ज़्यादा खतरा नहीं है। अक्सर होता क्या है कि हम बहुत सारी वेबसाइट पे हमारी आईडी तो लॉगिन करते हैं, लेकिन जब हम उसका इस्तेमाल करना बंद कर देते हैं तो जितनी भी जानकारी डेटा का आपस में शेयर होता है, संवाद होता है, वो हमेशा उसके पास रिकॉर्ड रहता है और वो उसका गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि डार्क वेब का ज़माना है और कुछ भी संभव है। ऐसे में आपको रिव्यू करने के लिए कि कितने थर्ड पार्टी ऐप को आपने लॉगिन किया है, और अगर आपको लगता है कि कोई ऐसा है जिनका आप आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तो उसको आप डिलीट कर सकते हैं। आपको करना क्या है, यहाँ पर चलना है, अकाउंट्स पर आना है। अकाउंट्स पर आने के बाद आप देखेंगे डेटा एंड प्राइवेसी। ये डेटा एंड प्राइवेसी पर आने के बाद आप स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल जैसे ही करेंगे आप, आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों थर्ड पार्टी ऐप, और ये जो third party apps and services हैं, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है keep track of your connections with third party apps and services. तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर हमें क्लिक करना है। आपके पास जो है यहाँ पर पूरी लिस्ट आएगी, और ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं इस लिस्ट में आपको यहाँ पर आसानी से देखने के लिए मिल रहा है कि यहाँ पर ग्रामरली हुआ, ये देखिए ये जो हम इस्तेमाल करते हैं आपको यहाँ पर ये देखने के लिए मिल रहा होगा। इसके साथ ये जो Groww stocks and mutual funds हुआ, जैसा मैंने अभी आपको बताया, ये नॉइसफिट का वॉच हेल्थ और फिटनेस के लिए है। ये द हिंदू ई पेपर जो सब्सक्राइब कर रखा है। एक व्हाट्सएप मैसेंजर जो कि आप देखेंगे हम व्हाट्सएप चलाते हैं तो उसका बैकअप भी जो है दोस्तों यहाँ पर आ रहा होता है। अब करना क्या है, मान लीजिए मैं आपको डिटेल दिखाता हूँ, ग्रामरली की दिखा देता हूँ। यहाँ पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप दोस्तों आप क्लिक करेंगे यहाँ पर, जस्ट अ सेकेंड, आप यहाँ पर देखेंगे ये डिटेल आ रही है और सी और प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन, कितनी प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन मैंने इनको दे रखी है। ये जैसे ही आप यहाँ पर डिटेल्स को देखेंगे, ये देखिए एक्सेस मैंने कब दिया था, ये मार्च तेरह छः अट्ठाईस पी एम पर, और ग्रामरली डॉट कॉम ये दिख रहा है। अब मान लीजिए मैं इसका इस्तेमाल करना नहीं चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या क्या इंक्लूड है, नाम यूज़ कर रहा है, ईमेल यूज़ कर रहा है, प्रोफाइल पिक को वो देख सकता है, Stop using sign in with Google. अगर मैं इससे कनेक्शन तोड़ना चाहता हूँ यहाँ से तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और ये कनेक्शन जो है यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। ये हो गई पहली चीज़। दूसरी चीज़ आप देखेंगे यहाँ पर जो नीचे delete all connections you have with grammar, आपको ये भी करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको ऑप्शन दे रहा है, जब आप डिलीट कर देंगे तो क्या-क्या यहाँ पर होगा क्या नहीं होगा, ये मैसेज आप आराम से पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। और जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो यहाँ से सारे कनेक्शन, सारी हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी और आप इस थर्ड पार्टी ऐप से जो है बाहर आ जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आपको ये डिटेल देखने के लिए मिलती है। यहाँ देखिए लिखा है access to any account access, access sign in with Google, और ये जो आपको इन्फॉर्मेशन दिख रही है ये पांच चीज़ें आपको दिख रही हैं। और मैं मानकर चलता हूँ कि इससे ज़्यादा ही आपका third party apps and services login होगा। आप उसको भी ज़रूर देखिएगा, रिव्यू कीजिएगा। और वीडियो आया पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, कमेंट के माध्यम से मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj, thank you.